राजस्तान में विधान सभा चुनाव से पहले तीसरा मोर्चा की कोशिश को तगड़ा जटका लगा आम आदनी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने विधान सभा की 200 सीटों पर चुनाव लड़ने का अलान किया है ऐसे में माना जा रहा है कि इस बार भी सीधी टकर कॉंग्रेस बीजेपी की बीची होगी अब प्रदेश प्रभारी विने मिश्वरा का कहना है कि उनकी पार्टी 200 सीटों पर चुनाव लड़ेगी जबकि बहुजन समाज पार्टी का पहले ही घुशना कर चुकी है कि राज्य में किसी से गड़ बंदन ना होगा हलाकि अरलपी से योजक हनुमान बेनिवाल भी सीटों पर चुनाव लड़ने का अलान कर चुके है उनका कहना है कुछ सीटों पर चोटे दलों से गड़ बंदन कर सकते हैं OVC का कहना है कि उनकी पार्टी 40 सीटों पर चुनाव लड़ेगी BTP और OVC की पार्टी की बीच गड़ बंदन हो सकता है हलके भी चुनाव के लिए 9 महीने का वक्त है धीरे धीरे ही तस्वीर साफ होगी राजस्तान में कॉंग्रेस BTP से मुकाबली के लिए तीसरा मोचा बनने से पहले ही बिखरता दिख रहा है छोटे दल एक दूसरे के खलाफी ताल ठोक सकते हैं बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भगवान सिंग बाबा का कहना है कि उनकी पार्टी किसी से गड़ बंधन नहीं करेगी उनका कहना है कि बहुजन समाज पार्टी कॉंग्रेस और BTP से दूरी बना कर चलेगी बाटी दलित अलपसंख्यक पिछडों के हक की लड़ाई लड रही है बाटी सभी जातियों के प्रत्याशीयों को टिकेट देती है ऐसे में सभी जातियों के वोट बलते हैं कॉंगरेस और BJP जिन जातियों को टिकेट नहीं देती उन्हें प्रात्मिक्ता से टिकेट देंगे जाती समिकरन देखकर टिकेट बाटेंगे बता दें कि पिछले विधान सबा चुनावों में निर्दली और थर्ड फरंट को मिली थी 27 सीटे जबकि 2018 विधान सबा चुनावों में कॉंग्रेस को 101 भाशपा को 72, RLP को 3, RLD 1, BTP को 2, CPM को 2, बसपा को 6 और निर्दलीों को 13 सीटे मिली यानि 27 सीट पर थर्ड फरंट को जीत मिली बगवान सिंग बाबा का कहना है कि 200 सीटों पर ही चुनाव लड़ेंगे हलाकि पार्टी अध्यक्ष मायावती के निर्देशों का पालन करेंगे इधर जानकारी ये मिल रही है दरसल RLP सुप्रीमों का कहना है कि 1500 सीटों पर पार्टी कॉंग्रेस और BJP को सीधी टकर देगी वहीं 50 सीटों पर BJP कॉंग्रेस को हराने वाली इक्षेत्रीय पार्टीयों के साथ गटबंधन करेंगे RLP बजरी को लेकर बाडमेर, टोंक, भीलवाड़ा, रिया और गंगा नगर और हनुमान गड़ में पानी को लेकर आंदोलन और प्रदर्शन करेंगी पेपर लीग को लेकर बड़े आंदोलन होंगे, अलवर और भरतपुर और जैपुर में ERCP को लेकर प्रदर्शन हो रहे हैं तो पाटी जल्दी सदस्यता अभियान शुरू कर रही है BGP का प्रभाव भी आदिवासिक शेत्रों में माना जाता है झाल внимें औरर लीगर आार भी आदिवासिक शेत्रों मेंना क्रावज इंगर क biz Score